So hey guys, most welcome to channel AV defence career. Dear friends, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं indian airforce के new vacancy के बारे में। और भाई new vacancy कौन सी होने वाली है, तो आपकी new vacancy जो होगी वो होगी सेकेंड इनटेक 2021। वैसे तो भाई अभी फर्स्ट इनटेक का एग्जामिनेशन नहीं हुए हैं, बट जो है सेकेंड वैकेंसी जो है वो इस टाइम तक आ जाती थी, तो उसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि वो वैकेंसी आएगी या नहीं आएगी, इस बात पर हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। और आपके एग्जामिनेशंस कब होंगे ये भी डिस्कस करने वाले हैं। और भाई विद प्रूफ हम लोग जो है डिस्कस करने वाले हैं, कोई भी यहाँ तुक्का नहीं मारने वाले हैं। तो भाई वीडियो में बने रहिएगा, लास्ट तक बने रहिएगा। और कोई भी अगर बात समझ में नहीं आती अगर आपको, तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा, हम उसका रिप्लाई ज़रूर देंगे। वैसे भाई जो आपकी सेकंड इनटेक 2021 की वैकेंसी है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे अभी। और उससे पहले अभी हम लोग डिस्कस ये कर लेते हैं कि आपको इसकी प्रिपरेशन कैसे करनी है और प्रिपरेशन आप लोग जो है इस lockdown के समय में कहाँ से कर सकते हैं, कौन सी बुक जो है प्रेफर कर सकते हैं और आपका टाइम मैनेजमेंट कैसा होना चाहिए, तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ भाई कि हमारा चैनल जो है aivy defence career, ये भाई आपको जो है यहाँ पर एग्जामिनेशंस में प्रीवियस जो भी इंडियन navy या indian airforce के एग्जामिनेशंस में क्वेश्चंस आए हुए हों, चाहे वो भाई इंग्लिश के क्वेश्चन हो या फिजिक्स के क्वेश्चन हो या मैथ के क्वेश्चन हो या जीके हो या फिर रीजनिंग हो, भाई सभी क्वेश्चन जो भी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस है वो हम आप लोगों को कराने वाले हैं। और भाई आप लोगों के लिए बहुत ही बेस्ट होने वाले हैं। और भाई इससे रिलेटेड जो है 4 से 5 वीडियो हमारे चैनल पर अपलोड है, अभी आप लोग देख सकते हैं। उस पर जो है प्लेलिस्ट में जो है फिजिक्स और इंग्लिश के रिलेटेड अभी वीडियो अपलोड किया है हमने, और भाई रागा के रिलेटेड भी एक वीडियो वहाँ अपलोड है। तो आप लोग जो है चैनल पर जाकर एक बार डेमो उसका देख सकते हैं। Then भाई उसके बाद हम जो भी क्वेश्चंस कराने वाले हैं वो भाई अब आपको कल से वीडियोस रेगुलर मिलना स्टार्ट हो जाएंगी और उन सभी वीडियोस में आपको बेस्ट क्वेश्चंस कराए जाएंगे। वैसे भाई आपको पढ़ना अपने आप से है, हम जो है केवल आपको कुछ ऐसे क्वेश्चंस कराने वाले हैं जो प्रीवियस एग्जामिनेशंस में आए हुए हों, और भाई वो क्वेश्चन जो हैं वो आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड हों, तो वो क्वेश्चन हम आपको कराने वाले हैं। अगर आप लोगों को क्वेश्चन चाहिए तो भाई जो है चैनल को ज़रूर subscribe करिएगा, ताकि जो भी वीडियो हम अपलोड करते हैं उसकी नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिल जाए। और भाई ये जो भी क्वेश्चंस होंगे बिल्कुल फ्री होने वाले हैं। और भाई मैंने जैसा कि आपको बताया है कि मैंने 4 बार एग्जामिनेशन को क्वालिफाई किया है, तो भाई मैंने, मैंने देखा है कि क्वेश्चंस का लेवल क्या होता है, आपको क्या पढ़ना चाहिए और क्या नहीं पढ़ना चाहिए, तो भाई इसके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे।
तो भाई चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लीजिएगा और भाई वहाँ से जो है आल को सेलेक्ट कर लीजिएगा, तभी भाई आपको नोटिफिकेशन जो है वीडियोस की मिल पाएंगी। और भाई जाकर आप लोग जो है चैनल पर जो भी वीडियोस है फिजिक्स के रिलेटेड हों, रागा के रिलेटेड हैं और इंग्लिश के रिलेटेड, वो आप लोग देख सकते हैं कि उनमें कैसे क्वेश्चंस हम लोग कराने वाले हैं। और भाई उसके बाद आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, देन भाई जो भी नोटिफिकेशन होगा आपको मिलता रहेगा। नेक्स्ट भाई हम लोग बात करते हैं कि आपका जो एग्जामिनेशंस हैं वो कब होने वाले हैं फर्स्ट इंटेक 2021 के, और जो नेक्स्ट वैकेंसी है सेकंड इंटेक 2021 वो कब आने वाली है। तो भाई मैं साफ साफ एक बात बता देता हूं कि फर्स्ट इंटेक 2020 का एग्ज़ाम तभी होगा जब कोरोना वायरस जो है उसका सिचुएशन कंट्रोल में होगा। भाई अनदर कोई भी एग्ज़ाम आपका नहीं होने वाला है, चाहे वो indian airforce का एग्जामिनेशन हो या कोई एग्जामिनेशन हो, क्योंकि भाई जब तक सिचुएशन कंट्रोल में नहीं होगा आपका एग्जामिनेशन नहीं होगा। इसी तरह बार बार जैसे 8-10 बार से जो पोस्टपोन किया जा रहा है ना, वैसे ही पोस्टपोन होता रहेगा। जब तक सिचुएशन जो है हैंडलिंग नहीं होगी उसकी सही से, तब तक आपके एग्जामिनेशन नहीं होंगे। लेकिन भाई बट आपको प्रिपरेशन कंटिन्यू रखना है कि कभी भी एग्जामिनेशंस हो आपको इसका जो है फ़ायदा मिलेगा। अगर आप लोग स्टडी को कंटिन्यू रखते हैं तो आपको इसका फ़ायदा मिलेगा ही मिलेगा, तो स्टडी कंटिन्यू जरूर रखिएगा। नेक्स्ट भाई हम लोग बात करते हैं कि जो न्यू वैकेंसी है वो कब आएगी। तो भाई देखिए इसके रिलेटेड दो फैक्ट्स बनते हैं। पहला ये है कि अगर आपकी वैकेंसी आनी होगी, सीबीएसई बोर्ड के ट्वेल्थ के अभी एग्जामिनेशंस के रिजल्ट नहीं आए थे, अभी कल या परसों के आए हुए हैं, तो भाई वो रिजल्ट नहीं आए थे तो हो सकता है कि वैकेंसी आपकी आए, और वैकेंसी कब आएगी तो अगर जुलाई लास्ट तक वैकेंसी आ जाती है तब तो भाई ठीक है, नहीं तो भाई ये भी हो सकता है कि न्यू वैकेंसी न आए जब तक कि आपके प्रीवियस एग्जामिनेशंस नहीं हो। क्योंकि भाई देखिए अगर एग्जामिनेशंस प्रीवियस एग्जामिनेशंस ही नहीं हुए होंगे तो फिर न्यू वैकेंसी निकालने का कोई मतलब ही नहीं है। हाँ एग्जामिनेशंस अगर मर्ज कराने होते तो भाई हो सकता है कि जुलाई लास्ट आपकी जो वैकेंसी है वो डिक्लेयर कर दी जाए। तो देखिए भाई इधर 15 डेज में क्या होता है, वैकेंसी आती है या नहीं आती है। वैसे भाई प्रिपरेशन के लिए हमारे साथ जुड़े रहिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। कल से भाई रेगुलर हम आपको क्वेश्चंस की वीडियो प्रोवाइड करने वाले हैं। तो भाई thank you for watching my video, thanks a lot my dear friends.
रखें असला जो हर मसले का हल, सीखा ना कदे भी छल करना।